तो welcome back to the channel Indie Travel. आज हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप इंडिया से एज इंटरनेशनल स्टूडेंट यूके आने वाले हो तो आपको आपके फोरेक्स कार्ड में कितने पैसे लेके आने चाहिए, या अगर आप कैश लेके आने वाले हो तो कितना कैश आपको लेके आना चाहिए अपने साथ में, ताकि आप यहाँ पे आके थोड़ा सेटल रहो, आपको टेंशन नहीं। तो अगर आप पार्ट टाइम जॉब करने वाले हो तो पार्ट टाइम जॉब का क्या सीन है, उससे वो कितने जल्दी आपको मिलेगी, अगर नहीं मिलेगी तो आपका गुजारा के लिए आपके पास कितने पैसे होने चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, और अगर अभी तक आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो वो कर लो। तो अब ये जानने के लिए आपको फॉरेक्स कार्ड में कितने पैसे लाने चाहिए या कैश कितना लाना चाहिए यूके में, सबसे पहले तो ये जानते हैं कि आपका खर्चा कितना होगा पर मंथ, उस हिसाब से हम लोग कैलकुलेट कर पाएंगे कि कितने पैसे हमें लाने चाहिए या नहीं लाने चाहिए। सबसे पहले तो जो आपकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस है उसको अलग रखते हैं, उसके बाद आपका जो अकोमोडेशन की फ़ीस है जितनी भी है वो उसको अलग रखते हैं। ये दो जो बड़े खर्चे अगर आपने पे अभी तक नहीं किए और आप सोच रहे हो कि यहाँ पे आने के बाद पे करेंगे यूनिवर्सिटी की बची हुई फ़ी और अकोमोडेशन का पूरा यहाँ ही पे आने के बाद भरेंगे, वो हम लोग इस वीडियो में नहीं कंसिडर करने वाले, वो आप जितना कमाते हो उसके ऊपर है। लेकिन हम लोग ये कंसिडर करेंगे कि अगर आप इन दोनों चीज़ों को अलग रखेंगे या छोड़ के आएंगे तो, तो हमें कितना खर्चा आएगा और हमें कितने पैसे लाने चाहिए, तो हम लोग उस बारे में बात करें। सबसे पहले तो आता है खाना, फूड, ग्रोसरीज। अगर आप अकोमोडेशन और यूनिवर्सिटी छोड़ दें तो, तो ग्रोसरीज़ में आपके ट्वेंटी पाउंड्स भी खर्च हो सकते हैं पर वीक। मैं पर वीक की बात कर रहा हूँ, तो आपके ट्वेंटी पाउंड भी खर्च हो सकते हैं, फिफ्टी भी हो सकते हैं, सिक्सटी भी हो सकते हैं, हंड्रेड भी हो सकते हैं। इट डिपेंड्स ऑन यू, आप कहाँ से चीज़ें खरीद रहे हैं, आप क्या खरीद रहे हैं, क्या आप इंडियन स्टोर से खरीद रहे हो, कि आप यूके के सुपर मार्केट से खरीद रहे हो, कहाँ से खरीद रहे हो और क्या खरीद रहे हो, ये सारी चीज़ें मैटर करती है। तो एक नॉर्मल पर्सन की अगर बात करें तो उसको ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव पाउंड्स या थर्टी पाउंड्स पर वीक का खर्चा आता है ग्रोसरीज़ का। तो ये अगर आप मिला लो तो आपके महीने का हंड्रेड से लेके हंड्रेड एंड फिफ्टी पाउंड्स तक आपको खर्चा आएगा ग्रोसरीज़ का, खाने का, ठीक है, इसमें आपका सब कुछ आ गया। उसके बाद सेकंड जो बड़ा खर्चा है वो है ट्रैवल एक्सपेंस। अगर आपने जो घर लिया हुआ है, आपका अकोमोडेशन है, स्टूडेंट अकोमोडेशन या आपका जो घर है जो भी आपने लिया हुआ है, वो अगर आपके यूनिवर्सिटी से दूर है, आपके अगर यूनिवर्सिटी से पास नहीं है वो, तो आपको बस लेनी पड़ेगी या सबवे लेना पड़ेगा या ट्रैम, अगर आपके सिटी में तो ट्रैम ले सकते हो, लेकिन ये लेना तो पड़ेगा आपको, ये फ्री में तो नहीं मिलेगा आपको। तो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट कितना है, तो सबसे चीपेस्ट ऑप्शन जो यूके में है सारे मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में वो है बस। अब बस का कितना खर्चा होता है, तो अगर आप बस की पासेस देखो, वीकली पासेस होती है यहाँ पे, वो ट्वेंटी पाउंड्स के आसपास होती है। तो ट्वेंटी पाउंड्स पर वीक मतलब चार वीक के आपके हो गए एटी पाउंड्स। अगर आप सबवे लेते हो तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव रहेगा, which will be around hundred and fifty to hundred and twenty pounds per month. तो ये डिपेंड करता है कि आप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कौन सा लेने वाले हो, क्या आप बस लेने वाले हो, क्या आप सबवे लेने वाले हो, क्या आप ट्रैम लेने वाले हो, कि फ्लाइट से जाओगे काम पे, ये डिपेंड आप पे करता है। अभी इसके लिए और एक चीज़ है, अगर, अगर आप मुझे इजाज़त दे तो मैं आपको बताऊंगा कि आप एक ऐसी चीज़ खरीद सकते हैं, एक ऐसी जादुई चीज़ जो आप इंडिया में नहीं चलाते हो, लेकिन यहाँ पे अगर आप उसके चला लोगे तो बड़े फ़ायदे होंगे और बड़े पैसे बचाएगी। बाइक मतलब यहाँ पे साइकिल को बाइक बोला जाता है।
तो अगर आप बाइक खरीद लोगे यहाँ पे, जो आपको पचास, साठ, सत्तर पाउंड की मिल जाएगी तो वो सत्तर पाउंड अगर आप एक बार खर्च कर लोगे, एकदम वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, इसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा खर्चा नहीं होता। वो अगर आप खरीद लोगे तो आप, अगर आपकी यूनी थोड़ी बहुत पास में, जब आप साइकिल से जा सकते हो twenty fifteen minutes thirty minutes की अगर राइड पे अगर आपकी यूनिवर्सिटी है तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। या फिर अगर आपको पार्ट टाइम जॉब के लिए भी जाना है अपने घर से, ऑब्वियसली वो भी आपके घर के पास नहीं रहेगा, तो भी आप बाइक यूज़ कर सकते हो। लेकिन इट ऑल डिपेंड्स कि आपका जो काम है या यूनिवर्सिटी है वो कितने दूर है। अगर वो एक घंटा दूर है तो ऑब्वियसली आप साइकिल से नहीं जा सकते। तो सबसे पहले अगर आप खरीद सकते हो और अगर आप इंटरेस्टेड हो तो प्लीज़ बाइक खरीद लो, क्योंकि यहाँ पे सारे लोग बाइक चलाते हैं और बाइक ही खरीदते हैं पैसे बचाने के लिए। जो खर्चा अभी तक हमारा हो गया है वो है ग्रोसरीज़ का और ट्रैवल का जो है 250 पाउंड्स, ग्रोसरीज़ का 150 हमने पकड़ा है और ट्रैवल का हमने पकड़ा है 100 पाउंड्स अभी तक। तो 250 आप खर्च कर चुके हो अगर आप ये दोनों चीज़ें करने वाले हो, पहले तो करना ही पड़ेगा आपको। उसके बाद तीसरा जो खर्चा आता है वो मिसलेनियस। ऑब्वियसली अगर आप इंडिया से यूके आ रहे हो, पहली बार आ रहे हो, दूसरी बार आ रहे हो या हज़ारवीं बार आ रहे हो, एक वो चीज़ होती है कि यहाँ पे एक वीकेंड कल्चर है जो हमारे इंडिया में भी हो रहा है धीरे धीरे डेवलप, ऐसा नहीं है कि नहीं है। यहाँ पे वो वीकेंड कल्चर कुछ ज़्यादा ही हाइप है। तो यहाँ पे वीकेंड पे सारे मज़े करते हैं, इनको सिर्फ वीकेंड पे मज़े करने आता है, काम वाम यहाँ पे कोई करता है नहीं। तो ऑब्वियसली अगर आप पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो तो वो तो अलग बात है, लेकिन आप वीकेंड पे थोड़ा बहुत तो एंजॉय करोगे जब आओगे तब। सोच के सब ये आते हैं कि भाई हमें पैसा बचाना है, ये करना है, हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन आने के बाद जो होता है ना वो पीयर प्रेशर और ये सारी चीज़ें देख के भी चीज़ें होती है, तो वो देख के इंसान पिघल जाता है। तो आप करोगे तो ये खर्चा भी पकड़ के चलो, ये मत सोचो कि मैं नहीं करूँगा, मैं नहीं करने वाली ये सारी चीज़ें, आप करोगे। तो वीकेंड पे यहाँ पे आपका, अगर आप स्टूडेंट एकोमोडेशन में रहते हो, फ्लैट में रहते हो, आपका अराउंड तीस चालीस पाउंड, दो तीन दिन की बात करो, फ्राइडे सैटरडे संडे आपका अच्छा खासा खर्चा हो जाएगा तीस चालीस पाउंड का। अभी आप बचा भी सकते हो, आपके ऊपर है, लेकिन मैं कहूँगा आए हो तो एंजॉय कर लो, एक दो वीकेंड देख लो कि क्या होता है यहाँ पे, उसके बाद आप बोर हो ही जाओगे, उसके बाद छोड़ दोगे ये करना, लेकिन कर लो, करके छोड़ो। ऐसा मत सोचो कि यार मैं करूँगा ही नहीं और फिर बाद में दिमाग में वही चलता रहेगा और ना ये ढंग से कर पाओगे ना वो। तो वीकेंड पे आप समझ लो पचास से सौ पाउंड आपका, मतलब पूरे मंथ की बात कर रहा हूँ, अगर आप बहुत लिमिटेड खर्च करते हो तो पचास से सौ पाउंड आपका खर्च होगा वीकेंड पे, डिपेंडिंग ऑन यू. दो सौ भी हो सकता है, तीन सौ भी हो सकता है, हज़ार भी कर सकते हो आप, आपकी मर्जी है, डिपेंडिंग ऑन कितना पैसा आपके पास है। पर ये एक मैंने बहुत मिडिल क्लास लोगों के लिए बताया कि पचास से सौ पाउंड अगर आप बहुत बचा बचा के भी खर्च करेंगे तो इतना खर्चा वीकेंड पे होगा, पचास से सौ पाउंड। दूसरी चीज़ है कि अब उसके बाद आता है मिसलेनियस खर्चा। मिसलेनियस मतलब आपने कभी यूनिवर्सिटी के लिए आपने कुछ ये खरीद लिया, कभी कपड़े खरीद लिए, कभी लिप बाम खरीद लिया, स्किन केयर का कुछ खरीद लिया, कुछ भी खरीद लिया आपने, मिसलेनियस चीज़ें, समझ रहे हो। तो उसमें आप पचास से सौ पाउंड उसमें पकड़ के चलो, तो लगाओ कितने हो गए, हंड्रेड एंड फिफ्टी पाउंड्स हो गए आपके ग्रोसरीज के, हंड्रेड पाउंड्स हो गए आपके ट्रैवलिंग के अगर आप करने वाले हो तो, फिफ्टी पाउंड्स पकड़ लेते हैं वीकेंड्स के और फिफ्टी पाउंड्स पकड़ते हैं मिसलेनियस चीज़ों के। तो अगर आप इन सबको मिला दो तो आपके होते हैं थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी पाउंड्स। एक ऑन एन एवरेज चीज़ बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें। अब ये जो है मैं रेंट छोड़ के बात कर रहा हूँ, अगर आपका रेंट इसमें इंक्लूड होता है तो ये और ऊपर चले जाएगा, मतलब नाइन हंड्रेड एट हंड्रेड जितना भी आपका रेंट है। लेकिन बिना रेंट का जो खर्चा होगा आपका यहाँ पे वो होगा थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी पाउंड्स के आसपास, कम भी हो सकता है, चाहे तो आप सौ पाउंड में भी गुजारा कर सकते हो, चाहे तो आप हज़ार पाउंड में भी कर सकते हो, मर्ज़ी आपकी है। मेरा काम था ये बताना कि एवरेज एवरेज अगर वर्स्ट के सिनेरियो भी हम लोग कुछ भी और चीज़ें करते हैं तो इतना आपको लगेगा। और हम लोग अगर नहीं घूमते या घूमते हैं तो भी हमें इतना लगेगा, नहीं घूमते तो अच्छी बात है, वो पैसे सेव हो जाएँगे। मर्ज़ी आपकी है। मैंने ट्रैवलिंग के लिए भी आपको बता दिया, अगर आप बाइक ले ले पहले ही साठ सत्तर पाउंड खर्च करके तो आपका जो है वो वो भी पैसा बच जाएगा। नहीं लेते हो तो आपका ट्रैवलिंग में पैसा जाएगा। तो it all depends on me कि you, it all depends on you यार, क्योंकि तुम्हें करना है सब कुछ, बाकी मज़े मज़े तुम करोगे तो तुम और पैसा खर्च कर बैठोगे। लेकिन क्योंकि भेड़ चाल में मत घुसना कि भाई हम लोग आए हमें सेव वेव करना। अगर ये मेंटालिटी से तुम आए हो कि हमें यहाँ पे आके पढ़ाई वढ़ाई करनी है, थोड़े पैसे वैसे बचाने हैं, लोन अगर लेके आए हो जो बहुत सारे लोग लेके आते हैं, तो ये मेंटालिटी सोच के चलना है कि भाई हमारे दिमाग में टारगेट है, ठीक है, मज़े मस्ती करनी है सारी चीज़ें, लेकिन ये है कि भाई दारू वारू के चक्कर में हम लोग जो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं आने के बाद, तो उसके ऊपर अगर हम लोग थोड़ा लिमिट कर सके तो दाल भी गुड फॉर यू. तो ये था आपका break down basically 350 pound 300 pounds आपको महीने का खर्चा आएगा। अब आपको कितने पैसे लाने चाहिए, coming back to the point, वो ये है कि आप 350 पाउंड्स लेके आओ पर मंथ के हिसाब से। मैं बोलूँगा दो तीन महीने के, अगर आपको स्टार्टिंग में इनिशियली अगर आप ऐसे सोच के आ रहे हो कि यार मेरे को पार्ट टाइम जॉब मिल जाएगी और फिर मैं अपने यूनिवर्सिटी की फ़ीस भी पार्ट टाइम से भरूंगा, मैं अपना रेंट भी पार्ट टाइम से निकालूंगा, अपना खाना पीना घूमना फिरना सब कुछ पार्ट टाइम से करूँगा, तो ये बॉस नहीं हो सकता है। ये सोच के मत आओ। अभी पार्ट टाइम यहाँ पे वैसे भी बहुत मुश्किल हो गया मिलना, टाइम लग सकता है, ऐसा नहीं कि आते बरोबर दस दिन में आपको मिल जाएगा, हो सकता है एक महीना लगे, हो सकता है दो महीने, हो सकता है तीन महीने, तो इट डिपेंड्स ऑन यू और आपका लक भी है जो इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो पार्ट टाइम के भरोसे मत आओ, ऐसा सोच के आओ कि दो तीन महीने अगर आपको काम नहीं मिला तो आपके पास गुजारे के लिए पैसे होने चाहिए, तो अराउंड एक आध लाख रुपए और वन थाउजेंड पाउंड्स लेके आओ साथ में, ताकि आप उसको रखो अपने पास ना रखो। अगर आपको लग जाती है जॉब पार्ट टाइम दस दिन में या एक ही दिन में लग जाती है पहले दिन तो अच्छी बात है, नहीं लगती तो आपके पास रेनी डे के लिए इतना पैसा रहेगा कि यार मैं अपना गुजारा कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये एक चीज़ है, कितने पैसे लाने चाहिए आपको, इतने पैसे लाने चाहिए इसके हिसाब से। और, और अगर आप, आपको लगता है कि आप ज़्यादा खर्चा करने वाले हो तो इससे ज़्यादा लेके आओ, पर कम मत लेके आना। कम लेके आओगे इधर उधर पैसा चले गया तो फिर आप लटक के रह जाओगे यार आप क्या करें, और फिर वहाँ से पैसे भेजने में भी टाइम लगता है। वो सारी चीज़ें सोच के आओ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, and see you in the next video.